हेलो एवरीवन, Extra Knowledge में आपका स्वागत है। यहाँ पर आपको UP TET, C TET, super TET, UGC NET JRF और अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। तो आज हम आपके लिए लाए हैं UGC NET JRF समाजशास्त्र का प्रैक्टिस सेट नंबर 19। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, भाषा और विचार को संरचना का मूल आधार मानते हैं। ऑप्शन ए यूरोपीय संरचनावाद, ऑप्शन बी अमेरिकी संरचनावाद, ऑप्शन सी एशियाई संरचनावाद या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन ए यूरोपीय संरचनावाद, जो कि भाषा और विचार को संरचना का मूल आधार मानते हैं। आइए जानते हैं संरचनावाद के बारे में। संरचनावाद या स्ट्रक्चरलिज्म मानव विज्ञान की एक ऐसी पद्धति है जो कि संकेत विज्ञान और सहजता से परस्पर संबंध भागों को एक पद्धति के अनुसार तथ्यों का विश्लेषण करने का प्रयास करती है। स्वीडन के प्रसिद्ध भाषाविद फर्दिनंद एंड स्यूसर इसके प्रवर्तक माने जाते हैं। तो जो ये आपका संरचनावाद है, ये आपका आधुनिक सामाजिक विज्ञान व मानविकी में एक सोचने का तरीका या विश्लेषण करने की विधि है। ऐसा विचार है जिसका विस्तार मानवीय भाषाओं तथा लोक कथाओं के सांस्कृतिक प्रयोगों व साहित्यिक प्रयोगात्मक रूप से होता है तथा संरचनावाद जो है उसका एक क्रमबद्ध रूप से अध्ययन व विश्लेषण किया जाता है। वहीं जो संरचनावाद है वो समाजशास्त्रियों ने दो भागों में विभक्त किया, एक यूरोपीय संरचनावाद और एक अमेरिकन संरचनावाद। तो जो यूरोपीय संरचनावाद था वो भाषा और विचार को संरचना का मूल आधार मानते थे, जबकि अमेरिकन या ब्रिटिश संरचनावादी जो थे वो व्यक्तियों के मध्य पाए जाने वाले सामाजिक संबंधों को सामाजिक संरचना का आधार मानते थे। तो ये जो अमेरिकन ब्रिटिश संरचनावादी थे, ये समाजशास्त्री समाज को समझने के लिए लोगों के वास्तविक व्यवहार को समझने पर जोर देते थे तथा इनका मत था कि अनुभविक मतलब अनुभव का अध्ययन के आधार पर ही पर्याप्त पर्याप्त जो निष्कर्ष होंगे वही सामाजिक संरचना होगी। तो यूरोपीय संरचनावादी जो कि भाषा और विचार को संरचना का मूल आधार मानते थे, इसमें अगर विचारकों की बात की जाएगी तो लेवी स्ट्रास और माइकल फोकॉल्ट इसके प्रमुख विचारक थे। वहीं जो अमेरिकन संरचनावादियों में से प्रमुख की बात की जाएगी तो पीटर बेलो जो कि अमेरिकी संरचनावाद के रूप में जाने जाते थे। आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की तरफ।
रेडक्लिफ ब्राउन ने यूफोरिया जैसे निर्मित शब्द को चित्रित किया है। ऑप्शन ए एक संतुलन के रूप में, ऑप्शन बी एक आक्रम के रूप में, ऑप्शन सी एक सामाजिक कल्याण के रूप में, ऑप्शन डी एक सामाजिक उमड़ के रूप में। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन सी एक सामाजिक कल्याण के रूप में रेडक्लिफ ब्राउन ने यूफोरिया शब्द निर्मित किया है। तो अगर आपका आ जाए यूफोरिया शब्द किसने निर्मित किया है तो वो आपका रेडक्लिफ ब्राउन होगा। तथा यूफोरिया का अर्थ क्या होता है, तो इन्होंने एक सामाजिक कल्याण के रूप में यूफोरिया शब्द का, जहाँ भी इन्होंने सामाजिक कल्याण की बात की वहाँ पे इन्होंने यूफोरिया शब्द निर्मित किया है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। थ्री, किसने प्रकार्यवाद को निरपेक्ष प्रकार्यवाद कहा है? Option A Durkheim, option B Johnson, option C Davis या ऑप्शन डी मेलिनोवस्की। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन डी मेलिनोवस्की ने प्रकार्यवाद को निरपेक्ष प्रकार्यवाद कहा है। तो आइए जानते हैं प्रकार्यवाद के बारे में। जैसे कि प्रकार्यवाद बोले या फिर संरचनात्मक प्रकार्यवाद बोले, ये एक ही अवधारणा है। प्रकार्यवादी सोच को विकसित करने वाले अगर समाजशास्त्रियों की बात की जाए तो इसमें से दो विचारक जो कि महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं, उसमें से दुर्खिम और टॉलकॉट टॉलकॉट पार्सन्स थे, जिसमें से जो दुर्खिम हैं ये समाज प्रकार्यवाद सिद्धांत के जनक माने जाते हैं और इन्होंने बताया है कि समाज में एकता बनाए रखने के लिए धर्म नैतिक आधार प्रदान करता है और धर्म के आधार पर समाज के नैतिक मूल्य समाज के एकांकी स्वरूप को पुष्ट करते हैं। वहीं अमेरिकी समाजशास्त्र में प्रकार्यवादी सिद्धांत का एक खास स्थान है। प्रकार्यवादी विचारधारा के अनुसार सामाजिक विश्व एक संपूर्ण व्यवस्था है जिसे सर्वसम्मति में पाया जाता है। समाज के विभिन्न भाग जैसे शिक्षा हो गया, धर्म हो गया, राजनीति हो गया, अर्थ हो गया, कला हो गया इत्यादि एक दूसरे से अनुभवी कार्य कारणों से संबंधित या जुड़े हुए हैं। यह बहुत ही इजी शब्दों में अगर बात की जाए कि प्रकार्यवाद क्या होता है तो किसी भी सामाजिक घटना को हम पूरी तरह से अलग ना मानकर उसे व्यवस्था के एक अंग के रूप में देखना चाहिए। मतलब समाज में जो भी अलग-अलग अंग हैं वो सब एक व्यवस्था का रूप लिए हुए हैं और साथ ही व्यवस्था के निर्माणक भाग व्यवस्था को बनाए रखने में अपना योगदान देते हैं और उनका भी अध्ययन किया जाता है। मतलब सभी अंग अपना योगदान देते हैं और उन योगदान से एक व्यवस्था निर्मित होती है जिसे हम प्रकार्यवाद कहेंगे। आइए बढ़ते हैं अपने question number question number four. Durkheim के अनुसार ऑप्शन ए एनोमी आधुनिक सामाजिक आर्थिक व्यवस्था में सामाजिक क्रियाकलापों की अस्त व्यस्तता की पुरानी अवस्था है। ऑप्शन बी एनोमी आधुनिक सामाजिक आर्थिक व्यवस्था में आर्थिक उतार चढ़ाव के समय उत्पन्न होती है। ऑप्शन सी एनोमी आधुनिक सामाजिक अर्थव्यवस्था में राजनीतिक उतार चढ़ाव के समय उत्पन्न होती है। ऑप्शन डी एनोमी आधुनिक सामाजिक अर्थव्यवस्था में नहीं उत्पन्न होती है।
तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन ए, एनोमी। एनोमी मतलब विसंगति की अवधारणा जो कि दुर्खिम ने दी थी। तो एनोमी आधुनिक सामाजिक अर्थव्यवस्था में सामाजिक क्रियाकलापों की अस्त व्यस्तता की पुरानी अवस्था है। तो जो कि एनोमी की अवधारणा दुर्खिम ने दी थी। तो आइए जानते हैं विसंगति क्या होती है। जैसे कि दुर्खिम ने सर्वप्रथम विसंगति की अवधारणा को अपनी महत्वपूर्ण कृति the division of labour in society में प्रस्तुत किया। तो विसंगति को ही इंग्लिश में एनोमी बोलेंगे, ठीक है। उनके अनुसार विसंगति आदर्श विहीनता की एक अवस्था है, स्वाभाविकता का अभाव है और नियमों का निलंबन है। यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें हम अक्सर नियम विहीनता करते हैं। उनका कहना है कि समाज का व्यक्ति पर केवल स्वस्थ प्रभाव ही नहीं पड़ता बल्कि अस्वस्थ प्रभाव भी पड़ता है और अस्वस्थ प्रभाव पड़ने पर व्यक्ति के व्यवहार में विसंगति देखने को मिलती है और जिसकी चरम अभिव्यक्ति आत्महत्या होती है। तो दुर्खिम ने इसमें माना है कि विसंगति का कारण स्वयं समाज ही है। सामाजिक प्राणी के रूप में व्यक्ति की जो है अनेक आवश्यकताएं होती हैं, ठीक है। तो ये जो आवश्यकताएं हैं उनको पूर्ति के लिए व्यक्ति समाज के साथ जुड़ता है और वो आशा करता है कि उसकी आवश्यकताओं की जो पूर्ति है वो समाज व समाज के अन्य सदस्यों के सहयोग से होता रहेगा। जब उसकी आशा पूरी नहीं हो पाती है, मतलब उसको सहयोग नहीं मिलता है समाज से, तो व्यक्ति में निराशा, असंतोष या बदला लेने की भावना आदि पनप जाती है और वह समाज द्वारा मान्य स्थापित जो भी नियम, आदर्श, मूल्य होते हैं उनको इनकार कर देता है और अन्य एक दूसरे तरह का व्यवहार करता है जो कि विसंगति या नियम विहीनता का परिचायक होती है। I hope आपको विसंगति समझ में आई होगी कि क्या होती है। आइए बढ़ते हैं question number question number five, Weber के अनुसार स्थिति व्यवस्था क्यों लागू होती है? ऑप्शन ए, ऊपर एवं नीचे सामाजिक गतिशीलता को प्रोत्साहित करने के लिए। ऑप्शन बी, ऊपर और नीचे सामाजिक गतिशीलता को हतोत्साहित करने के लिए। ऑप्शन सी, ऊपरी सामाजिक गतिशीलता को प्रोत्साहित करना परंतु निचली सामाजिक गतिशीलता को हतोत्साहित करने के लिए। ऑप्शन डी, ऊपर नीचे सामूहिक गतिशीलता को प्रोत्साहित करने के लिए। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन डी, ऊपर और नीचे सामूहिक गतिशीलता को प्रोत्साहित करने के लिए वेबर स्थिति की व्यवस्था को लागू करते हैं। आइए जानते हैं वेबर के सामाजिक स्तरीकरण या गतिशीलता के बारे में। जैसे कि ये वेबर जो थे वो जर्मन जर्मनी समाजशास्त्री थे। इन्होंने तीन मापदंड दिए थे समाज के स्तरीकरण के। एक दिया था इन्होंने आर्थिक संपत्ति व आर्थिक लाभ के अवसर पर नियंत्रण करना। दूसरा इन्होंने राजनीतिक सत्ता के ऊपर नियंत्रण और तीसरा उन्होंने सामाजिक स्थान व प्रतिष्ठा के ऊपर नियंत्रण। मैक्स वेबर का यह मानना था कि उपयुक्त तीनों आधार को एक दूसरे से अलग करके देखना शायद संभव ना हो, इसीलिए इन तीनों को सम्मिलित स्वरूप मिलाकर देखना चाहिए ताकि व्यक्ति के स्थान का सही आंकलन किया जा सके। निसंदेह इन तीनों आधार का अपना विशेष स्थान है और ये सभी अलग अलग तरीके से व्यक्ति के व्यवहार एवं स्थान में निर्धारक होते हैं। फिर भी वो सामाजिक स्थिरता के रूप में इन तीनों को एक जैसा ही एक में स्वरूप में मान मानते हुए या मिलाकर देखने की चेष्टा करते हैं। आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। वर्ग की समाप्ति ही मानव संघर्ष की समाप्ति है, यह विचार किसका है? Option A Darwin, option B Marx, option C Merton या ऑप्शन डी वेबर। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन बी मार्क्स ने वर्ग की समाप्ति ही मानव संघर्ष की समाप्ति है, ये इनका विचार है। आइए जानते हैं मार्क्स का वर्ग संघर्ष का सिद्धांत के बारे में। जैसे कि मार्क्स की वर्ग संघर्ष की धारणा उनके चिंतन की एक महत्वपूर्ण धारणा है। मार्क्स ने इतिहास की प्रेरक शक्ति भौतिक है, उनका मानना है कि इतिहास की जो प्रेरक शक्ति है वो भौतिक है। उस आ, की आ, उनका मानना है कि उत्पादन प्रक्रिया के मानव संबंध इतिहास का निर्माण करते हैं। मतलब उत्पादन प्रक्रिया के दौरान धनी और निर्धन दो वर्गों का जन्म होता है। प्रत्येक वर्ग एक दूसरे से संघर्ष करता रहता है और यही समाज की प्रगति का आधार है। मार्क्स ने अपनी वर्ग संघर्ष की धारणा अगस्टन थोरे के दर्शन से ली है, इसीलिए उनकी यह धारणा मौलिक नहीं है। फिर भी मार्क्स ने उसे एक व्यवस्थित व प्रमाणिक आधार प्रदान करके उसे विश्व राज राजनीतिक का प्रमुख आधार बना आधार या तत्व बना दिया है। या जैसे कि मार्क्स के वर्ग संघर्ष की बात की जाए तो इसमें ये बात है कि जब अपने हितों की रक्षा के लिए, ठीक है, विपरीत या परस्पर विरोधी वर्ग आपस में टकराते हैं तो उसे ही हम वर्ग संघर्ष कहेंगे। कार्ल मार्क्स ने जो है प्राचीन काल में बताया कि संघर्ष स्वामी और दास के बीच में होता था, ठीक है। फिर मध्यकाल में जब सामंत और खेतिहर के बीच में, खेतिहर के और मजदूरों के बीच में संघर्ष होने लगा। उसके बाद आधुनिक काल में औद्योगिक समाजों में पूंजीपति और औद्योगिक श्रमिकों के बीच में निरंतर संघर्ष होता रहा है। और इन्होंने बताया कि एक दिन ऐसी मतलब संघर्ष होता रहेगा जब पूंजीपति श्रमिक वर्ग पे अधिक शोषण करेंगे तो वो जब संगठित होंगे तो फिर वह अपने मांगों को करेंगे और एक समाजवाद की स्थिति पैदा हो जाएगी। ये मार्क्स का मानना है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। मिथ्या झुकाव तथा पूर्वाग्रह सभी विज्ञानों में जटिलता पैदा करने वाले कारक होते हैं, यह मानना है ऑप्शन ए लुंड्सबर्ग का, ऑप्शन बी जोचर का, ऑप्शन सी कुक का या ऑप्शन डी बोगार्डस का।
तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन ए, लुंड्सबर्ग का मानना है कि मिथ्य झुकाव तथा पूर्वाग्रह सभी विज्ञानों में जटिलता पैदा करने वाले कारक होते हैं। अगर इस सेंटेंस को नहीं समझ पाए हो तो मिथ्या झुकाव या पूर्वाग्रह जो हमारे पूर्व की अवधारणाएं होती हैं वो अगर हम किसी भी विज्ञान की विज्ञान की कसौटी पे किसी भी चीज़ को खरा उतरते हुए करना चाहते हैं तो हमारी जो पूर्व की अवधारणाएं होती हैं वो उसमें जटिलता पैदा करती हैं और ये विचार जो दिया वो लुंड्सबर्ग ने दिया आपका। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। सिद्धांत क्या है? ऑप्शन ए तर्कसंगत अवधारणा, ऑप्शन बी तथ्यों का सामान्यीकरण, ऑप्शन सी तर्कसंगत तथ्य या ऑप्शन डी घटनाओं का सामान्यीकरण। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन बी तथ्यों का सामान्यीकरण ही सिद्धांत है। आइए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। जैसे कि सिद्धांत का मतलब होता है कि जो सत्य प्रमाणित होकर सिद्ध हो गया हो और अब उसमें सत्य को प्रमाणित करने की कोई भी गुंजाइश ना हो, वह सिद्धांत कहा जाएगा। अर्थात सिद्ध प्लस अंत बराबर सिद्धांत बन गया। अर्थात सत्य के आगे तो कुछ होता ही नहीं है। मतलब यह हुआ कि सत्य में छिपे किसी नए पहलुओं को खोजना और नए ढंग से उसका सत्यापन करके फिर उसके बाद किसी और चीज़ को सत्य प्रमाणित करने की गुंजाइश ना बचे तो वो हमारा सिद्धांत कहा जाएगा। आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। मोजर ने सामाजिक सर्वेक्षण के क्षेत्र को कितने भागों में बांटा है? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी तीन या ऑप्शन डी छः। तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन ए चार। मोजर ने सामाजिक सर्वेक्षण को चार भागों में बांटा है। आइए जानते हैं सामाजिक सर्वेक्षण क्या होता है। जैसे कि सामाजिक सर्वेक्षण सामाजिक जीवन के किसी विशेष पक्ष, विषय, प्रसंग अथवा समस्या के संबंध में निर्भर योग्य तथ्यों व दलों के संकलन और विश्लेषण या निर्वाचन करने की प्रक्रिया है। मतलब सामाजिक जीवन से जो भी संबंधित विषय होते हैं, आपके तथ्य होते हैं, इन सभी चीज़ों का विश्लेषण करने की एक प्रक्रिया है जो कि वैज्ञानिक सिद्धांतों व मान्यताओं पर आधारित होने के कारण अनुभव निष्कर्षों को निकालने में सहायक व उपयोगी सिद्ध होती है। वहीं बात की जाए मोजर ने, वहीं मोजर के अनुसार सामाजिक सर्वेक्षण की परिभाषा दी गई है कि समाजशास्त्रियों को सामाजिक सर्वेक्षण को एक तरीके और अत्यधिक व्यवस्थित तरीके के रूप में देखा देखना चाहिए, जिसके द्वारा कि अध्ययन की खोज, उसके चारों ओर प्रत्यक्ष अध्ययन विषय की से संबंधित आंकड़ों को सम्मिलित किया जाना चाहिए ताकि समस्या प्रकाश में आए और अध्ययन योग्य विषय के संबंध में सुझाव प्राप्त हो सके। ये मोजर ने सामाजिक सर्वेक्षण के संबंध में परिभाषा दी है। आइए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टेन और लास्ट क्वेश्चन की तरफ। नंबर टेन, जनमत, पक्षपात, प्रथा, संस्कार आदि से संबंधित सर्वेक्षण है। ऑप्शन ए गुणात्मक सर्वे, ऑप्शन बी प्रचार सर्वे, ऑप्शन सी गुप्त सर्वे या ऑप्शन डी निर्दोष सर्वे।
तो यहाँ पे आपका आंसर होगा ऑप्शन ए, गुणात्मक सर्वे के अंतर्गत जनमत, पक्षपात, प्रथा व संस्कार आते हैं। आइए जानते हैं गुणात्मक सर्वेक्षण या पद्धति के बारे में या विश्लेषण कह सकते हैं। तो गुणात्मक विश्लेषण का संबंध उन आंकड़ों के विश्लेषण से होती है जिनकी गणना नहीं की जा सकती। जैसे कि आपका प्रथा व संस्कार दिया गया है तो इनकी हम गणना नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार की जानकारी वस्तुओं के गुणों और विशेषताओं को समझने के बारे में होती है। तो और गुणात्मक विश्लेषण का एक विशेष घटना क्यों होती है और इसकी गहरी समझ को विकसित कर देता है। विश्लेषण का उपयोग मात्रात्मक विश्लेषण के साथ साथ उससे पहले, मतलब ये विश्लेषण आपका मात्रात्मक विश्लेषण से पहले किया जाता है गुणात्मक विश्लेषण। जैसे कि इसमें संस, जो क्वेश्चन में आपका दिया है जनमत, प्रथा, संस्कार, ये सब गुणात्मक रूप से इसका विश्लेषण किया जा सकता है क्योंकि इसका मात्रात्मक रूप उपलब्ध नहीं हो सकता। आई होप आपको हमारे द्वारा लाए हुए क्वेश्चन और उनकी व्याख्या समझ में आ रही होगी। तो प्लीज़ अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें and thank you for watching my channel.